Hello friends, how are you? I think all are fine. So कई सारे कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम आ रही थी कि मैम ओपन नहीं हो रहा, तो ओपन ना होने का मेन रीज़न ये है, एक तो सभी बच्चे देखो उसी टाइम उसको ओपन करें जिसको भी पता चल रहा है, तो थोड़ा सा साइट बिजी होने की वजह से और उसके साथ साथ जो ये नोटिफिकेशन है आपका, ये एक सेकंड एक बार दिखा देती हूँ मैं आपको। तो यहाँ तक आपको इसके बाद आपको मेल और अपना पासवर्ड डाल, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, पर आपको मिल जाएगा download provisional offer of appointment. यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। इसको हमने कर लिया है डाउनलोड। यहाँ पर क्या कुछ information गिवन है देखो, फर्स्ट इसमें जो है आपका गिवन है कि PGT commerce subject of your clearing the pre recruitment medical examination, document verification and any other pending verification requirement. यानी कि जो भी आपकी जो पेंडिंग रहती है भाई, जो भी डॉक्यूमेंट्स पेंडिंग रहते हैं पहले आपको वो कंप्लीट करने हैं। उसके बाद your appointment in EMRS shall be subject to your producing the following original certificate record at the time of joining of EMRS। तो EMRS की ज्वाइनिंग के टाइम पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म की two copies and employee employee present में कहीं काम कर रहा है एंशिएंट फॉर्म, उसी की टू कॉपीज़ आपको लगानी है। अगर आप कहीं पर भी जॉब करते हो तो उसके लिए है ये आपकी, ठीक है। उसके बाद ऑल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, ये ऑफर लेटर है, इसकी भी एक कॉपी लेके जानी है। उसके बाद all original documents, qualification, minimum eligibility selected post including, तो टेंथ और ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट आपको लेके जाने हैं। Valid certified from the competent authority in support of your claim belonging a schedule का, ये जो आपका ई डब्ल्यू एस का या जो भी आपने लगाया जिस भी कास्ट से, एस टी से हो, backward classes, person with disability या ई डब्ल्यू एस, वो आपको वैलिड सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है। प्रेस्क्राइब होना चाहिए बाय द गवर्नमेंट, ठीक है। Caste validity certificate from the competent authority, इसमें भी यही information गिवन है। उसके बाद है जी medical fitness certificate issue by civil surgeon या chief medical officer of a district hospital, यानी कि आपके जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है उसमें से आपको अपना मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट लेके जाना है। Above form shall be complete in all respect, the passport size photograph must be affixed wherever required, name and address of the local police station must be furnished correctly for of the verification process. It means आपको उस उसके ऊपर आपका फ़ोटो होना चाहिए, यानी कि दोनों चीज़ें आपको खुद लेके जानी होगी, एक मेडिकल फिटनेस का और उसके साथ साथ आपको लेके जाना होगा अपना पुलिस वेरिफिकेशन कि आपके ऊपर कोई केस वगैरह तो नहीं है, ठीक है। ये दोनों चीज़ें और उसके साथ जो आप लोकल पुलिस स्टेशन से होना चाहिए, उसके ऊपर आपका एड्रेस होना चाहिए, नाम होना चाहिए और फ़ोटो होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ें आपको अपॉइंटमेंट के टाइम पे लेके जानी है। ये आपका जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो कि रोज़गार मेले में मिला था, सेम ऐसा ही है। इसमें अभी तक आपकी जो अपॉइंटमेंट है वो नहीं मेंशन की भाई कहाँ पर आई है, ठीक है। जैसे ही जो भी अपडेट मिलेगी आपके साथ शेयर की जाएगी। इसमें सिर्फ यही चीज़ें मेंशन है, ये चीज़ें आपको अपनी जो है कंप्लीट कर लेनी है और ये आपकी ज्वाइनिंग के टाइम पे आपको चाहिएंगी। So thank you so much. Video अच्छी लगी लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट कीजिए।